Hello everybody, welcome back to my YouTube channel. My name is Vartika Singh and in today's video, we will know how to make a lesson plan in Samaji Bighyaan. But before starting this video, we would like to say something to you. Please like and share this video and subscribe my channel Vartika Singh and don't forget to put on the notification bell so that you don't miss the upcoming video. So let's start the video. Samaji Bighyaan में lesson plan बलाने के लिए आपको सबसे पहले लिखना होता है पार्ट योजना, इसको हम heading या tagline कहते हैं इसको बिल्कुल ही वीचोबी, center में, board में और बहुत सुन्दरढ़न से आपको इसको लिखना होता है उसके बाद आप लिखते हो विद्याले का नाम आप जिसी विद्याले से अपना B8, BTC, DLA कर रहे होते हैं उस विद्याले का आपको यहाँ पे नाम लिखना होता है उसके बाद आप लिखते हो दिनांक जिस भी date को आप अपनी पार्थे होजना को बनाते हो उस date को आपको दिनांक में लिखना होता है जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे दिनांक में हमने लिखा हुआ है 9 अप्रेल 2020 उसके बाद आप लिखते हो विषय जिस भी विषय में आप अपनी पार्थे होजना को बनाते हैं उस विषय को आपको विषय में लिखना होता है जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे विषय में हमने लिखा हुआ है समाजी विग्यान भूगोल इसका मतलब यहाँ है कि हम समाजी विग्यान में अपनी पार्थे होजना को बना रहे हैं उसके बाद आप लिखते हो चक्र किचिन करने के दौरान जो भी बच्चों को पढ़ाने के दौरान जो भी पीरियड आपको दिया जाता है बच्चों को पढ़ाने के लिए उसी पीरियड को आपको चक्र में लिखना होता है जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे चक्र में हमने लिखा हुआ है फर्स्ट इसका मतलब यह है कि बच्चों के पढ़ाने का पीरियड यहां पे हमारा फर्स्ट है इसलिए हमने चक्र में फर्स्ट को लिखा है उसके बाद आप लिखते हो कच्छा आप जिस भी कच्छा के लिए अपनी पाठे उजना को बना रहे होते हैं उसके बाद आप लिखते हो अवधी टीचिंग करने के दोरान जो भी समय दिया जाता है उसी टाइम को उसी अवधी को उसी पीरियड को आपको अवधी में लिखना होता है जैसा कि आप यहां पे देख पा रहे होंगे अवधी में हमने लिखा हुआ है 35 मिनट्स इसका मतलब यह है कि टीचिंग करने के लिए हमें 35 मिनट्स मिला हुआ है उसके बाद आप लिखते हो प्रकरण प्रकरण से यहां पे हम मैं बता दूगी यहां हमारा प्रकरण जो है नदिया है यह जो प्रकरण होता है यह पार्ट का नामी होता है इसको बिल्कुल ही बीचोबी सेंटर में बोल्ड में और बहुत सुन्दर ढंग से आपको इसको लिखना होता है उसके बाद आप एक ऐसी सीधी लाइन खीज देते हैं इसे हम ब्लैक बॉर्ड इंट्री भी कहते हैं और इसे हम विशे का इंडेक्स भी कहते हैं इस ब्लैक बॉर्ड इंट्री में इस विशे के इंडेक्स में हमने आपको विशे के बारे में 5-6-7 लिखते हो शामान उद्देश तो पहले मैं आपको यह बतादू कि यह शामान उद्देश क्या होता है आप जो विशय बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं उसे बच्चा क्या सिखेगा उसे ही हम समानुदेश कहते हैं और उसे ही हम समानुदेश में लिखते हैं समानुदेश में हम अपने विशय के बारे में 5-6-7-8 पॉइंट सम लिखते हैं एक important और महत पूर जानकारी में आपको यहां पे समानुदेश के बारे में यह देना चाहूंगी जैसे कि आप समाजी बिग्यान की 20 पार्थ होजना बना रहे हैं तो आप अपने समाजी बिग्यान की 20 पार्थ होजना में यही समानुदेश आप बार बार लिख सकते हैं यहां पे हमारा समानुदेश में पहला पॉइंट समानुदेश में है छात्रो को समाजी बिग्यान बिषय के प्रती रूची जागरित करके नदियां का अर्थ होग कारणी के बिषय में जानकारी प्रदान करना होता है दूसरा पॉइंट समारा यहां पे शमानुदेश के बारे में है छात्रों को जीवन में नदियों के महत्तों को समझने योग बनाना तिसरा पॉइंट समारा यहां पे शमानुदेश के बारे में है छात्रों को नदियों और इसके प्रकार के बारे में जानकारी देना है चात्रों को नदियों के उत्पत्ती के बारे में जानकरी पदान करना होता है चात नदियों की जानकरी प्राप्त कर इस संबंध में व्याख्या कर सकेंगे चात नदियों को वर्गिकृत कर सकेंगे उसके बाद आप लिखते हो बिसिष्ट उद्देश क्या होता है और यह कितने प्रकार के होते हैं आप जो पाठ बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं उसे बच्चा क्या सिखेगा उसे ही हम विशिष्ट उद्यस कहते हैं और उसे ही हम विशिष्ट उद्यस में लिखते हैं विशिष्ट उद्यस हमारे तीन प्रकार के होते हैं प पे हमारा ग्यानात्मक उद्देस में पहला पॉइंट समारा यहां पे है चात्रों को नदियों के अर्थ का प्रत्या श्रुमण करने योग बनाना बुधात्मक उदेश में पहला पॉइंट समरा यहां पे चात्रों को नदियों की कार्य प्राणरी की व्याक्या करने योग ब्रना दूसरा पॉइंट समरा यहां पे बुधात्मक उदेश में है चात्रों को नदियों के प्रती विधेयात्मक अभिवरिती विक्सित हो सकेगी पहला प्रदर्चित करने का कोसल भिक्सित कर सकेंगे उसके बाद आप लिखते हो सहायक समागरी तो पहले मैं आपको यह बतादू कि यह सहायक समागरी क्या होता है बच्चों को पढ़ाने के दोरान जो भी topic आप blackboard पे समझाने के लिए जिन समागरियों का यूज करके बच्चों को वह topic explain करते हो बच्चों को वह topic आप clear करते हो, समझाते हो उसी समागरी को हम सहाइक समागरी कहते हैं और सहायक समागरी के रूप में आप लिख सकते हो चाक, डस्टर, लपेट, स्यामपर, प्रक्राण से समद्धी सहायक समागरी एक important जानकरी मैं आपको यहाँ पर सहायक समागरी के बारे में यह देना चाहूंगी जैसे कि आप B8 का एक्जाम दे रहे हो, तो B8 के एक्जाम में आपसे अक्सर यह question पूछा जाता है कि सहायक समागरी के बारे में बताई सहायक समागरी क्या होती है तो आप इसको ध्यान में रखके चलिएगा कि यह B8 के एक्जाम में बहुत important question आ सकते हैं तो आप इसको mind में लेके चलिएगा, रखके चलिएगा कि सहायक समागरी क्या होते हैं आप इसको learn भी कर लिजे उसके बाद आप लिखते हो पूरुग्यान पूरुग्यान से में पहले आपको यह बतादो कि यह पूरुग्यान क्या होता यह जो पूरुग्यान होता है यह लगभग सभी का एक समान होता है बस यहाँ पर क्या होता है कि पार्ट का नाम चेंज कर दिया जाता है पूरुग्यान में आप लिख सकते हो छातर नदियों के बारे में सामाने जानकारी रखते हैं ऐसा आप पूरुग्यान में एक लाइन उसके बाद आप बच्चों से प्रस्तावना प्रस्ने करते हैं, प्रस्तावना प्रस्ने करने के लिए आप तीन कॉलम बनाते हैं, पहला कॉलम तो आप बनाते हैं करम संख्या का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से पूछे गए कोशन के करम को लिखते हो, और दूसरा कॉलम जो है कि आप बनाते हो चात्रा देहापे क्रियाओ को कॉलम जिसमें कि आप चात्रों से प्रश्ने पूछते हो तीसरा और लास्ट कॉलम जो है कि आप बनाते हो चात्र चात्रा अनुक्रिया का कॉलम जिसमें कि चात्रा आपके पूछे गए कोशन के आंसर को देते हैं तो यह छात्र आंसर से हैं पिती पर सबसे अधिक मात्रा में जल पाया जाता है तीश्ड़कोषन हो पे हमारा चात्रों से है कि यहां मितलती है दो चात्रैंसर में फार्प्रक् Во φ्शलोकुर्ण पर हमारा चात्रों से है नदियों के बारे में आप और क्या जानते हैं तो चात्र आंसर देते हैं समस्यात्मक प्रश्ण इसका मतलब यह है कि नदियों के बारे में चात्रों को कोई नौलेज कोई जानकारी नहीं है पांचवे कोश्ण का आंसर चात्रों को नहीं आता है उसक से वाद आप लिखके हो आप व्याख्या करते हैं व्याख्या करने के लिए आप चार कॉलम बनाते हैं पहला कॉलम तो आप बनाएंगे सिछठ विदयाप्य क्रियाओं कॉलम जिसमें कि आप व्याख्या करने से पहले विकास रात्मक प्रशन छात्रों से पूचते हैं तीसरा कॉलम जो है कि आप बनाते हैं छात्र क्रियाओं को कॉलम जिसमें कि आप विकासात्मक प्रश्न पूछे गए छात्र आपके कोश्चन के आंसर को छात्र क्रियाओं के कॉलम में देते हैं उसके बाद चौथा कॉलम जो है कि आप बनाते हैं स्यामपट कारे का कॉलम जिसमें कि आप व्याख्या करने के दोरान मुख्य मुख्य पॉइंट्स को लिख सकते हैं तो हब हम व्याख्या करते हैं, बट व्याख्या करने से पहले हम चात्रों से विकासात्मक प्रश्ण कर लेते हैं, हमारा यहाँ पर विकासात्मक प्रश्ण चात्रों से है, नदियों से हमें क्या प्राप्त होता है, तो चात्र आंसर देते हैं, नदियों से हमें जल, मचलिया आधी प्राप्त होता है दूसरा कोशन हमारा यहां पर विकासात्मक प्रश्न दूसरा हमारा चात्रों से है नदियां कितने प्रकार की होती है तो चात्र आंसर देते हैं चात्र अनुत्री समस्यात्मक प्रश्न इसका मतलब यह है कि दूसरे विकासात्मक प्रश्न का आंसर च परकार की होती हैं इसके बारे में छात्रों को कोई नौलेज कोई जानकारी नहीं है तो अब हम व्याख्या करते हैं नदियों में प्रवाहित जल की मात्रा रित्यों के अनुसार घर्टी बढ़ती रहती है नदियों में जल की मात्रा उसके अपवाह छेत्र में होने वाली वर्षा वर्फ के पिगलने की दर तथा उसमें प्रवाहित जल की मात्रा के आधार पर नदियां दो प्रकार की होती हैं पहला सतत्वाहिनी नदियां ये नदियां हीम से ढके परवत से निकलती हैं जिससे इन नदियों में वर्ष भर जल की मात्रा पाई जाती है दूसरा असतत्वाहिनी नदियां वे नदियां जो सुस्क रहती हैं अथवा ग्रिस्मी रितू में सूख जाती हैं इन नदियों में केवल वर्षा रितू में ही जल प्रवाहित होता है जब नदि अपने उदगम अस्थान से निकलती है और मुहाने तक आती है तब इन नदि घाटियों को क्रमसर तीन भागों में बाटा जा सकता है पहला उपरी घाटी युवा अवस्था दूसरा मद्य घाटी पॉढ़ा अवस्था तिसरा निचली घाटी व्रिधा अवस्था व्याख्या करने के बाद स्यामपटकार के कॉलम में हम मुख्य पॉइंट्स के रूप में हम स्यामपटकार में हम लिखेंगे नदी घाटियों को तीन भागों में बाटा जा सकता है पहला उपरी घाटी युवा अवस्था दूसरा मद्य घाटी पौढ़ा अवस्था तिसरा निचली घाटी व्रिधा अवस्था नदियां नदियां दो प्रकार की होती हैं पहला सतत वाहिन नदियां दुसरा और सतत वाहिनी नदियां व्याख्या करने के बाद हम चात्रों से बोधात्मक प्रश्ण करते हैं जिसके लिए हम तीन कॉलम बनाएंगे पहला कॉलम तो हम बनाएंगे बुधात्मक प्रश्ण को कॉलम जिसमें कि हम चात्रों से पूछे गए कोशन के करम को लिखते हैं दूसरा कॉलम जो है कि हम बनाते हैं चात्रा दियापे क्रियाओ को कॉलम जिसमें कि हम चात्रों से प्रशने पूछते हैं और तिसरा और लास्ट कॉलम जो है कि हम बनाते हैं चात्र चात्रा उनुक्रिया का कॉलम जिसमें कि चात्रे पूछे गए कोशन के आंसर को देते हैं तो अब हम चात्रों से बुधात्मक प्रश्ण करते हैं, यहां पे चात्रों से बुधात्मक प्रश्ण हमारा पहला है, नदियों में जल प्रवाहिता किस आधार पर घटी बढ़ती है, तो चात्र आंसर देते हैं, नदियों में जल प्रवाहिता मौशम के आधार पर घटी ब बाटा है तो चात्र आंसर देते हैं नदियों को जल की मात्रा के आधार पर बाटा है बुधात्मक प्रस्म चात्रों से करने के बाद हम फिर से व्याख्या करते हैं जिसके लिए हम फिर से वही सारी प्रोसेस को दोराएंगे हम व्याख्या करने के लिए फिर से चार कॉलम बन देंगे सिच्छड बिंदू को कॉलम जिसमें कि हम जिस टॉपिक पर व्याख्या कर रहे हैं उस टॉपिक को लिखेंगे और दूसरा कॉलम जो है कि हम बनाते हैं चात्र आधियाब के क्रियाओं को कॉलम जिसमें कि हम व्याख्या करेंगे बट व्याख्या करने के पहले हम चा शांपट कारे का कोलम जिसमें कि हम वियाख्या करने के दोरान मु्य and मुख्य स्वाइंक को स्वाइबने की ओना नाम बताइए हमारा पहला विकासात्मक प्रशन चात्रों से है भारत की मुख नदियों के नाम बताईए तो चात्र आंसर देते हैं ब्रमपुत्र गंगा यमना आदी नदियां प्रमुख हैं दुसरा हमारा विकासात्मक प्रशन हमारा यहां पे चात्रों से है उपरी घाटी या यूवा आवस्ता से आप क्या समस्ते हैं तो चात्र आंसर देते हैं शमश्यात्मक प्रश्ण इसका मतलब यह है कि विकासात्मक दूसरे प्रश्ण का आंसर चात्र को नहीं पता है उपरी घाटी या यूवा अवस्ता के बारे में चात्र को कोई नौलेज कोई जानकारी नहीं है अब हम व्याख्या करते हैं उपरी घाटी या यूवा अवस्ता में नदी घाटी के उपरी भाग में नदी का जल जल खड़े ढाल पर अत्यंत त्रिव वेग से गिरता है इस भाग में नदी की अपर्दन गती बहुत तेज होती है इस भाग में नदी काफी उचाई से गिरने के कारण लंबुवत अपर्दन करती है तथा अपनी घाटी को तेजी से गहरा करती है नदियों द्वारा लंबुवत अपर्दन से निम्न लिखित अस्तला कृतियों का निमार होता है पहला वी आकार की घाटी दूसरा जल प्रपात या जर्ना पहला वी आकार की घाटी नदियों के लंबुवत अपर्दन के कारण निर्मित गहरी सकरी घाटियों को वी आकार की घाटी कहते हैं इनका आकार अंग्रेजी के अचर वी की तरह होता है वी आकार की घाटी को कंदरा कहते हैं भारत में गंगा, सिंदू और ब्रह्मपुद नदियों में इस प्रकार की कंदराएं हैं व्याख्या करने के बाद हम स्यामपटकार में मुख्य पॉइंट्स के रूप में मुख्य बिंदू उपरी नदि घाटी में जल अत्यंत तेज वेग से गिरता है दूसरा, इस भाग में नदि द्वारा अपर्दन का कारे होता है तीसरा, इस अपर्दन से भी वी आकार की घाटी तथा जल प्रपात या ज़ड़ना बनता है बी आकार की घाटी को हम डाइग्राम के द्वारा स्यंपट कारे में दर्साएंगे व्याख्या करने के बाद हम चात्रों से बोधात्मक प्रश्न करेंगे बोधात्मक प्रश्न करने के लिए हम तीन कॉलम बनाएंगे पहला कॉलम तो हम बनाएंगे बोधात्मक प्रश्न का कॉलम जिसमें कि हम चात्रों से पूछे गए कोश्चन के करम को लिखेंगे तो हमारा यहाँ पर बुधात्मक प्रस्ट में पहला कोशन हमारा चात्रों से है उपरी घाटी को और किन नाम से जानते हैं तो चात्र आएंसर देते हैं उपरी घाटी को युवा अवस्था नाम से भी जानते हैं दूसरा कोश्णनेहापर हमारा बोधात्मक प्रश्न में चात्रों से है, वी आकार की घाटी कैसी होती है? तो चात्र आंसर देते हैं, वी आकार की घाटी उपर से चौड़ी परंतु तली में सकरी होती है. चात्रों से बोधात्मक प्रश्ण करने के बाद हम चात्रों को गृकार देते हैं गृकार के रूप में हम चात्रों को दे सकते हैं बच्चो आप सब पढ़ाया गया पार्ठ यात करके आएगा और वी आकार की घाटी का चित्र सहित वरन अभ्यास पुस्तक में लिख कर आईएगा ऐसा ग्रिकार हम चात्रों को दे सकते हैं अगर आपको हमारा यह लिसन प्लान पार्थ योजना अच्छा लगा वहाँ पे मैंने आपको इस पार्थ योजना की ड्राइब लिंक, ब्लॉगर लिंक और ट्यूटर लिंक, तीरो लिंक आपको इस पार्थ योजना की दे रखी है आप वहाँ से इस पार्थ योजना की लिंक को डाउनलोड करके इस पार्थ योजना को देख सकते हो और इस पार्ट ही उजना में अगर आपको कोई दिक्कत होती है कोई भी प्राब्लम होती है या कोई क्यों रही मुझसे पूछना हो या कोई कोशन आपको मुझसे पूछना हो तो आप कमेंट S Sanders में मुझसे कोशन पूछ सकते हो या आप Diret मुझे mund भी कर सकते हो और मैं आपक को सब्सक्राइब जरूर कर लो साथी साथ बेल आइकन को प्रेश जरूर कर लिजेगा ताकि मैं जब भी कोई अपना कोई नया वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन उसकी अपडेट आपको जल्द ही मिल जाएगी जिससे की आप हमारे आने वाले किसी भी नए वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे तो अब हम आपसे फिर से मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई